नमस्कार मैं हूँ सुप्रिया सुपलो और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कि नौरात्र का त्योहार क्यों मनाया जाता है। माता दुर्गा यह शक्ति की उपासना क्यों की जाती है। और क्यों नौरात्र के तेवहार को हम एक उत्सव एक पर्व के रूप में मनाते हैं। नौरात्री ये कैसा तेवहार है जो कि साल में दो बार बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। एक नौरात्री हम गर्मी की शुरुवात के समय मनाते हैं, जिसे की चैत नौरात्री कहते हैं, क्योंकि ये चैत रुट में प्रारंब होती है, या चैत रुट में मनाई जाती है, और दूसरी नौरात्री हम सीथ काल के प्रारम में यानि कि जब थंड की सुरुवात होते हैं उस समय मनाते हैं, अस्विन माय में इसलिए उसे सीथ नौरात्री कहते हैं तो नौरात्र को मनाने के लिए हमारे पुराणों में दो कथाएं प्रचली थे तो पहली कथा के अनुसार लंका युद्य के समय रावन का वध करने के लिए भगवान ब्राम्मा भगवान श्री राम के पास आते हैं और वो उनसे कहते हैं कि आपको चंडी देवी की आराधना करने चाहिए और हवन करना चाहिए चंडी देवी की आराधना करने के लिए दुरलब 108 नील कमल की पुस्पों की जरूरत होती है और साती साथ कुछ और भी पूजन सामगरी की जरूरत होती है तो ये सारी सामगरी भगवान, ब्रह्मा, श्री राम के लिए विवस्थित करवा देते हैं दूसरी और रावण भी युद्ध में विजई होने के लिए चंडी देवी का पाठ ये शोध सुरू कर देता है और ये जो खबर होती है ये इंद्र देव पवन देव के माध्यम से भगवान श्री राम तक पहुचा देते हैं और रावण तो बहुत मायावी था तो उसने अपने मायावी सक्तियों का उभ्योग किया और जहां श्री राम पूजा कर रहे थे वहां से जो 108 निल कबल थे उसने उससे एक निल कबल गायब करवा दिया जिससे कि भगवान श्री राम की जो पूजा थी वो बाधित होती नजराने लगी और उनका संकर्पुनी टूटता हुआ नजराने लगा और जितने भी लोग थे वहां उन सब में ये भै हो गया कि अब माता उनसे नाराज हो जाएंगी कूपित या क्रोधित हो जाएंगी तब ही भगवान श्री राम को याद आता है कि उन्हें नवकंज लोचन या कमल नयन भी कहा जाता है तो उन्होंने सोचा कि क्यों न वो अपना एक नयन माता की सेवा में या माता की पूजा में समर्पित कर दे और जैसे ही भगवान श्री राम अपना नयन निकालना चाहते हैं माता प्रगट होती हैं और वो उन्हें आसिरवात देती हैं कि आप इस युद्ध में विजई होंगे और मैं आपकी पूजा से बहुत प्रसन्न हूँ इसलिए भगवान श्री राम लंका युद्ध में विजई होते हैं और जिस दिन उन्हें ने रावन का वद किया था उसे हम विजई दस्मियत दसहरे के रूप में मनाते हैं दूसरी ओर जहां रावन अपना पाठ कर रहा था वहां बजरंग बली या भगवान हर्मान बालक का रूप लेके जाते हैं और पाठ करने वाले ब्रामडों के बीच में वो बैठ जाते हैं और एक स्लोक जया देपी भूरती हर्नी में हर्नी के स्थान पर वो करनी का उचारन करा देते हैं हर्नी का मतलब होता है भगतों की पीड़ा को हरन करने वाला और करनी का मतलब होता है पीड़ा देने वाली तो इस बात से चंडी माता रावन से नाराज हो जाती है उससे कूपित यक्रोधित हो जाती है और वो उन्हीं स्राब दे देती है कि तुम्हारा सर्वनास हो जाएगा और इसलिए रावन का सर्वनास हो जाता है और भगवन राम की जीत होती है नवरात्र को मनाने की जो दूसरी कथा है उसके अनुसार महिसा सुर नाम का एक आसुर था और जिसने बहुत कठिन तपश्या की थी, बहुत कठिन साधना की थी और जिससे सभी देवता उससे प्रशन हुए और उसे अजे होने का वर्दान दे दिया और ऐसा वर्दान पाकर महिसा सुर उस वर्दान का दुरूपयोग करने लगा उसने स्वर्ग को नर्क के द्वार तक विस्तारित कर दिया और जितने भी देवता थे सूर, इचंद्र, वायु, अगनी इन सभी देवता से उसने उनका अधिकार छीन लिया और स्वर्ग का मालि दुर्गा की रचना की और माता दुर्गा महिसा सूर से युद्ध में जीत सके या उसका वध कर सके इसके लिए उन्होंने उनके जितने भी अस्ते सस्रते वो माता दुर्गा को समर्पित किया जिससे कि दुर्गा माता बहुत बल्वान हो गई, नौ दिनों तक माता दुर्गा और महिसा सुर का संग्राम चलता रहा और उसके बाद उन्होंने महिसा सुर का अंत कर दिया, उसका वध कर दिया, और तब से दुर्गा माता महिसा सुर मर्दनी के नाम से जानी जाने लगी अच्छी लगी होगी जरूर पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग